How to stop and off Snapchat notification in 2023। तो गाइस 2023 में स्टेप एंड प्रोसेस को कैसे अप्लाई करना है और स्नैपचैट पे जो आपको नोटिफिकेशंस आते हैं उन्हें आप कैसे स्टॉप एंड ऑफ कर सकते हो। यहाँ पर बेसिकली गाइस स्नैपचैट में ऐसा भी होता है कि जब भी हम मोबाइल को स्क्रीन को इस तरीके से लॉक रखते हैं तो हमारे लॉक स्क्रीन पर स्नैपचैट का नोटिफिकेशन आता है, या समटाइम्स जब भी कोई स्नैपचैट की तरफ से फीचर्स आता है, कोई न्यू लेंसेज आते हैं, तो यहाँ पर हमें स्नैपचैट की तरफ से नोटिफिकेशन आते हैं न्यू न्यू फीचर्स को लेकर। तो अगर आप नहीं चाहते हो कि स्नैपचैट के कोई भी अननेसेसरी नोटिफिकेशंस आपको आए और आप ऐसे में जो स्नैपचैट के नोटिफिकेशन है उसे आप स्टॉप एंड ऑफ करना चाहते हो तो आप कैसे कर सकते हो 2023 में। तो यहाँ पे बेसिकली गाइस टोटल तीन मेथड है जिसका यूज़ करके आप स्नैपचैट के नोटिफिकेशन को प्रॉपर तरीके से मैनेज कर सकते हो और उन्हें ऑफ एंड और स्टॉप कर सकते हो। यहाँ पे सबसे पहला जो नोटिफिकेशन है वो है गाइस आपको डायरेक्टली अपने स्नैपचैट के एप्लीकेशन में जाना है, जैसे कि ये स्नैपचैट के एप्लीकेशन, इस पर आपको प्रेस करके रखना है। प्रेस करके रखने के बाद यहाँ पर आपको एप्लीकेशन इन्फो का एक ऑप्शन आएगा, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको ऑप्शन आ जाएगा नोटिफिकेशन का स्नैपचैट का। आप डायरेक्टली स्नैपचैट के एप्लीकेशन में चले जाएंगे, या तो एक सेकंड तरीका है, आप डायरेक्टली यहाँ पे एप्लीकेशन में जाके एप्लीकेशन लिस्ट में जा सकते हो, एप्लीकेशन मैनेजमेंट में, और यहाँ पर आपको एप्लीकेशन लिस्ट मिल जाएगा। तो यहाँ पर आपको स्क्रॉल करके स्नैपचैट का जो एप्लीकेशन है उसे आपको सर्च करना होता है। तो यहाँ पर मैंने सर्च किया स्नैपचैट का एप्लीकेशन, तो ये रहा स्नैपचैट का एप्लीकेशन, इस पर आपको टैप करना है, आप उसी सेटिंग्स में आ जाओगे और यहाँ पर आ जाके आप डायरेक्टली स्नैपचैट के जो नोटिफिकेशन है उसको आप बंद कर सकते हो। अब जैसे कि यहाँ पर अगर देखो तो ये मेरा एक सेकंड मोबाइल है, इसमें अगर मैं कोई मैसेज सेंड करूँ तो लेट्स मैं यहाँ पर मैसेज सेंड करता हूँ। तो यहाँ पर मैं अपने स्मार्टफोन में गया और यहाँ पर मैं एक मैसेज सेंड कर रहा हूँ मेरे इस प्रोफाइल पर। तो यहाँ पर मैं लिख के एक हाई भेज रहा हूँ। तो जैसे मैं हाई भेजूंगा तो यहाँ पर स्नैपचैट की तरफ से एक नोटिफिकेशन आएगा, you can see right here. तो यहाँ पर आकर गाइस आप डायरेक्टली जो भी मैसेजेस है उन्हें आप डायरेक्टली ऑफ कर सकते हो, जिससे कि अगर आप इसने ऑल नोटिफिकेशन पर अगर आपने क्लिक किया तो इसकी जो सारे नोटिफिकेशन है बंद हो जाएंगे। तो ये बेसिकली गाइस एक मैसेज है जो आप यहाँ पे अगर आप इसको अलाउ कर दोगे तो आपके होम स्क्रीन पर कोई भी मैसेज स्नैपचैट का नहीं आएगा और यहाँ से आप स्नैपचैट के और नोटिफिकेशन को ऑफ एंड स्टॉप कर सकते हो। एक सेकंड तरीका ये होता है कि समटाइम्स गाइस हमारे जब भी हम अपने मोबाइल को ऑन करते हैं तो यहाँ पर लॉक स्क्रीन पर भी हमारे कई सारे मैसेजेस और नोटिफिकेशन आते हैं। तो अगर आपको स्नैपचैट के जो नोटिफिकेशन है, अगर आपका जो लॉक स्क्रीन है, जैसे कि अभी यहाँ पे मैं बंद किया तो यहाँ पे ये सारा का सारा लॉक स्क्रीन है, तो इस लॉक स्क्रीन पर अगर आपको स्नैपचैट के नोटिफिकेशन आते हैं तो उसे भी आप स्टॉप कर सकते हो। इसके लिए आपको डायरेक्टली जाना होगा मोबाइल के सेटिंग्स में और यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा गाइस नेट नोटिफिकेशन सेंटर का, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको गाइस तीन ऑप्शन मिलता है, लॉक स्क्रीन, बैनर्स और बैजेस का। तो यहाँ पर जो है लॉक स्क्रीन के ऑप्शन में आपको जाना है। अगर आप नहीं चाहते हो कि आपको लॉक स्क्रीन पर स्नैपचैट के नोटिफिकेशन आए तो यहाँ पर आपको लॉक स्क्रीन में आना है। तो ये डिफ़ॉल्ट बेसिस पे इस पे सेट होता है, जिसकी वजह से आपके लॉक स्क्रीन पर भी आपको मैसेजेस आते हैं। अगर आप नहीं चाहते हैं कि आपको स्नैपचैट का कोई भी नोटिफिकेशन आपको लॉक स्क्रीन पर आए तो यहाँ पर आपको स्नैपचैट एप्लीकेशन को सर्च करना है और यहाँ से आपको इस वाले ऑप्शन को बंद कर देना है।
तो जैसे आप इसको बंद कर दोगे तो उसके बाद आपके जो नोटिफिकेशंस हैं वो लॉक स्क्रीन पर आपको बिल्कुल भी नहीं आएंगे। तो ये बेसिकली इसी के लिए सेटिंग्स है। ये जो है दूसरा मेथड आप अप्लाई कर सकते हो। और इसके बाद एक थर्ड टाइप का मैसेज है, मेथड जो आप अप्लाई कर सकते हो स्नैपचैट को के नोटिफिकेशन को स्टॉप करने के लिए। आपको डायरेक्टली जाना है मैसेज के सेटिंग्स में, यहाँ पर आपको सेटिंग्स में जाना है स्नैपचैट के। स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पर गाइस आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा स्नैपचैट में जो कि है नोटिफिकेशन का। यहाँ पर आपको डायरेक्टली स्क्रॉल करना है, स्क्रॉल करना है, स्क्रॉल करना है, स्क्रॉल करना है, स्क्रॉल करना है और यही स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पर आपको गाइस एक नोटिफिकेशन का सेटिंग मिलेगा स्नैपचैट में, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको जितने भी सारे सेटिंग्स देखने को मिल रहे हैं स्नैपचैट के, इन्हें आप, इनमें आप चेंजेस कर सकते हो और इसको बेटर तरीके से कस्टमाइज़ कर सकते हो। और अपने अगर आपको स्नैपचैट के नोटिफिकेशन को स्टॉप एंड ऑफ करना है तो यहाँ पर भी आप आके कुछ भी ऑप्शन को आप सिलेक्ट कर सकते हो। अलग अलग टाइप के नोटिफिकेशन है जो स्नैपचैट की तरफ से जाते हैं, उसे आप यहाँ से ऑफ एंड स्टॉप कर सकते हो। एग्जाम्पल के केसेस में कुछ बताता हूँ कि अगर आपको स्नैपचैट पर कोई भी फ्रेंड सजेशन आ रहा है, जब भी कोई फ्रेंड सजेशन आता है स्नैपचैट की तरफ से नोटिफिकेशन आता है, स्नैपचैट कुछ फ्रेंड होते हैं उसको सजेस्ट करता है और उसके रिलेटेड भी आपको नोटिफिकेशन देता है, फ्रेंड सजेशन नोटिफिकेशन। तो अगर आप चाहते हो कि आपको फ्रेंड सजेशन नोटिफिकेशन नहीं चाहिए तो उसे आप यहाँ पे आके ऑफ कर सकते हो और उसके बाद आपको उसके रिलेटेड फ्रेंड सजेशन के रिलेटेड कोई भी नोटिफिकेशन नहीं आएगा। फिलहाल अभी मैं इसे चेक करता हूँ। सेकंड, आपको सेम इसी तरीके से और भी ऑप्शन आपको मिलते हैं, मेमोरीज, क्रिएटिव इफेक्ट्स। जब भी कोई स्नैपचैट की तरफ से न्यू, अ, फीचर्स लॉन्च होगा तो वो भी आपको चाहिए या नहीं चाहिए उसके रिलेटेड भी आप नोटिफिकेशन को स्टॉप कर सकते हो यहाँ पे आके। तो ये बेसिकली तीन ऐसे मेथड है, तीन ऐसे, अ, प्लेसेस है जहाँ पे जाके आप स्नैपचैट की नोटिफिकेशन को प्रॉपर तरीके से मैनेज कर सकते हो। ऑफ चाहिए तो ऑफ कर सकते हो, स्टॉप चाहिए तो स्टॉप कर सकते हो, और अगर आपको ऑन करना है तो आप ऑन भी कर सकते हो। बट यही एक लेजिट मेथड है, सारे लोग इसी मेथड का यूज़ करते हैं स्नैपचैट की नोटिफिकेशन को प्रॉपर तरीके से मैनेज और ऑफ करने के लिए। So thanks for watching, have a good day.